नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं Kanpuriya Raju vlog। मैं दिखाता हूं कानपुर और कानपुर के बारे में मैं बताता हूं, लेकिन आज मैं आया हूं कानपुर के कुछ किलोमीटर दूर, यानी 10 से 15 किलोमीटर दूर कानपुर के देहात में। और ये हमारे पीछे आप देख रहे हैं फूलों की खेती। काफ़ी सुंदर सा नज़ारा है। दोस्तों, मैं गांव अक्सर इसलिए दिखाता रहता हूं कि हमारे गांव में इतने सारे अपॉर्चुनिटी या अवसर हैं जिसको अगर आप सही सही ढंग से यूज़ किया जाए तो काफ़ी हद तक हम पूरी तरह से संपन्न हो सकते हैं। आत्मनिर्भर, ये वर्ल्ड आपको आजकल देख रहे होंगे, चर्चा में है। तो कैसे बने आत्मनिर्भर? आत्मनिर्भर बनने के लिए हमें उन टेक्नोलॉजी का यूज़ करना होगा। जैसे ये आपको देख रहे हैं फूल, लॉकडाउन में बहुत से ज़्यादा फूल फेंके गए। मैंने अभी किसान भाई से बात करी तो बोलते हैं बहुत से फूल फेंके गए। इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं? अगर कोल्ड स्टोर होता तो यहाँ पर काफ़ी हद तक हम इसे एसेंस यानी एक एसेंस के रूप में यूज़ कर सकते थे और बहुत सी चीज़ें में यूज़ कर सकते थे। लेकिन यहाँ पर टेक्नोलॉजी ना होने की वजह से हम यहाँ मात खाते हैं। आत्मनिर्भर हम तभी बनेंगे जब हम टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे। किसान लोग आत्मनिर्भर बन सकते हैं और काफ़ी हद तक उनको लाभ हो सकता है। अगर आसपास के कोनों में अगर आम के पेड़ लगाए जाएं। ये देखिए दोस्तों, ये कटहल का पेड़ है। कटहल किस तरह होते हैं ये भी दिखा दूँ आपको। ये देखिए, इस तरह से कटहल का ये पूरा पेड़ रहता है और इस तरह से कटहल होते हैं जो शहरों तक जाते हैं। गांव की हर चीज़ मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि गांव में इतना कुछ करने को है, लेकिन अगर आप सही ढंग से यूज़ करेंगे उसका तो काफ़ी हद तक गांव की संपन्नता आ सकती है।
गांव तक आया था तो मैंने कहा गांव का प्राकृतिक वातावरण आपको दिखाता चलूं। ये देखिए, गांव में सब शांति ही शांति है, न कोई आया न कोई गया, न कोई क्वारंटीन है। इस गांव में काफ़ी शांति है और हमारे पीछे भी जो नज़ारा आप देख रहे हैं, शांति का ही नज़ारा है। गांव में कोरोना नाम की कोई चीज़ नहीं दिखी हमें फ़िलहाल, जिस गांव में मैं आया था। ये देखिए, आदमी भैंसे चरा रहा है और मौज ही मौज ले रहा है। हमारे पीछे आप भैंस का नज़ारा देख रहे होंगे। ये देखिए, हमारे पीछे जो देख रहे हैं ये भैंसी बेचारा चराने वाला है। आप इससे बात करते हैं और जानते हैं कि कोरोना वरोना के बारे में कुछ मालूम है इनको। ये गांव में भैंसी चराते हैं। क्या नाम है तुम्हारा?
प्रियांशु।
हैं?
प्रियांशु।
अच्छा ये बताओ, भैंसिया चरा रहे हो ये, हैं? कोरोना के बारे में मालूम है?
हाँ।
क्या है कोरोना का मतलब?
मतलब का अपनी सेफ्टी अपने साथ रखो।
तो तुमने तो कुछ लगाया ही नहीं है।
अब अब इन पर का है?
हाँ।
ना तो हम का मांस लगावन का इन करन।
अच्छा यहाँ आदमी नहीं है, हैं?
इनका
अच्छा कोरोना कैसे होता है मालूम है? कैसे हो जाता है कोरोना?
यो तो नहीं मालूम।
है? नहीं मालूम है।
नहीं।
इतना लॉकडाउन हो गया, इतना हुआ, कुछ मालूम पड़ा कि कैसे हो जाता है?
नहीं, वो वो तो बाहर से आओ तो हाथ पैर में हो जाता है।
हाथ पैर में हो जाता है।
हाथ पैर से होता है।
तो देखिए गांव में क्या पोजीशन है। यहाँ से मैं शहर से करीब पंद्रह किलोमीटर दूर आया हूँ गांव में, और ये बेचारे भैंसी चराते हैं। इनको कोरोना परोना के बारे में कुछ मालूम नहीं है। हाथ और पैर में बता रहे हैं हो जाता है कोरोना। कहाँ कोरोना हो जाता है बताओ ज़रा, कैसे हो जाता है हाथ पैर में?
अब यहीं हाथ पैर में हो जाता है।
हो जाता है।
हाँ।
अच्छा, उससे इससे क्या आदमी चला जाता है ऊपर?
अब ऊपर जाए या नीचे जाए हमका का मालूम।
हैं? अच्छा।
चलो अच्छा हमका चलन दे, हमारी भैंसी निकल गई आधी ज़्यादा।
हाँ हाँ तुम जाओ, ठीक है।
तो भैया हमारे पीछे जो नज़ारा देख रहे हैं, ये कानपुर से कुछ किलोमीटर दूर का नज़ारा है। अगर आप गांव आएँ तो ये नज़ारा जो है आम हो जाता है, आम। ये देखिए, नहर सूखी पड़ी हुई है, पानी का नामो निशान नहीं है। पब्लिक मौज ले रही है यहाँ पर, मौज। ये देखिए, मैंने सोचा आपको भी एक झलक दिखा दूं इस तरफ के गांव की कि क्या पोजीशन है। ये देखिए, मौज ली जा रही है। गांव का ये नज़ारा आपको आम दिखेगा। लेकिन बड़ी भैया शांति है, शांति का तो पूछो नहीं, आराम से बैठे मौज लेते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। atmnirbhar आदमी कैसे बनेगा जब तक काम नहीं करेगा। तो दर्शकों, ये हमारा छोटा सा ब्लॉग था। सडनली मैं कानपुर देहात में आया था तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसका ब्लॉग बना लिया जाए, और मैं, मैंने कोशिश करी है कुछ दिखाने की कानपुर देहात की। ये देखिए हमारे पीछे ये तरोई का खेत है। तो कैसा लगा कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हमारे पिटारे में बहुत कुछ ऐसा है जो आप देखना चाहते हैं। धन्यवाद दोस्तों।